हेलो एवरिवान वेल्कन टू स्वात घर्सा मैं पुनम और आज मैं बनाने वाली हूँ पास्ता क्रीमी चेजी मियोनीस पास्ता तो प्लीज वीडियो को पुरा देखे तो चली बराना शूर करते हैं और आज मैं बना रही हूँ इस प्रिंग पास्ता तो हमने लिया है एक अधक देंगे उबाल आने देंगे कैस को तेज कर दें और यह देखी उबाल आ चुका है तो अभी हम इसमें डालेंगे दो कप पास्ता कप से यह मने लिया है दो कप और ग्राम से लेंगे 250 ग्राम हमने लिया है इस प्रिंग पास्ता और इबर हम सब को अच्छते से मिक्स क डालें एपर सभी को अच्छे से मिला लें उसके बाद हम इसे ढग देंगे आठ मिनिट के लिए क्यास को मीडियम फ्लेम पी रखें आठ मिट पूरे हुचके और हमारा पास्ता बंद करके तैयार हुचका यह देखें बहुती खिले-खिले पास्ते हमारे बने हैं तो गैस को ह देखें पास्ते को छान लेंगे आपके पास जोभी जालीदार बरतन हो या चान नी हो इसमें आप छान लें और पास्ते को छान करके निकालने इस में ऑल नहीं डालना है क्योंकि हमने पानी में डाला है और बहुत ही अच्छी खिले-खिले बनें अ चाकु से थोड़ा तो हमारा पास्ता रेड़ी है बनने के लिए और भी हम लेंके एक कड़ाही उसमें हम ढालेंगे ऑल तीन से चार चमच वह बटर भी ले सकते हैं और तेल गरम हो चुक है और इसमें हम ढालेंगे बारी काट करके लस्टून तो पांग से छे लस्टून को हमने छुट-छुटा पीस में काट लिया था और अभी मिस में डालेंगे मिर्ची दोनों को 10 से 15 सिकंड के लिए अच्छे से पका लेंगे तीन हरी मिर्ची को हमने चुटे-चुटे पीस में काट लिया था तीका आप अपने टेस के अनुसार डाले अगर आप बच्चो क्लिए मना रहे तो थोड़ कि इसमें काट लिया है तो सब्जे आप अपने टेस के अनुसार डाल सकते हैं और कम यह सादा भी कर सकते हैं सब्जे को आप इसमें पींस भी डाल सकते हैं और अभी हम गाजर और शिम्ला मिर्च को 30 सेकंड तक अच्छे से पका लेंगे बहुत जादा हमें पकाना नहीं है सिर्फ 30 तो 40 सेकंड ही हम अच्छे से पका लेंगे और इसके बाद हम इसमें डालेंगे हरा प्याज तो हमने लिया है एक कब हरा प्याज तो अभी हरे प्याज का मौसम चल रहा है और प्याज बहुत ही प्रिशारे मार्केट में तो अच्छे तरी किसा आप प्याज को धो देंगें उसके बाद चोटेशी काट लें बहुत ही अच्छा स्वाधा है तो आप भी एक बर हरे प्याज का प्याज बनाके तो में इसमें डाल रहे हूं आप एक बर शरूर जख द्राइए करें हरे प्याज का पस्ता बहुत ही टेश्टे लागता है अगर आपको हरा प्य प्याज मिले तो आप एक प्याज ले ले और स्टार्टी में ही लसुन के बाद आप प्याज को अच्छी तरीके से पका ले उसके बाद सारे इंग्रिडेंस को डालें और मैं तो आज बना रही हूं हरे प्याज का पास्ता तो अभी हम इसमें डालेंगे टमाटर की प्यूरी तो दो टमाटर हमने लिया था और टमाटर को अच्छी तरकी से धोने के बाद इसका पेस्ट बना लिया है आप चाहें तो टमाटर को बारी काट करके भी डाल सकते हैं और मैंने आज प्यूरी डाला है तो इससे बहुत अच्छा ग्रेवी आता है पीस करके डालने से तो सब को को अच्ची तरुके से मिक्स कर लेंगे पास्टे में लसुनिया पयाज नहीं खाते हैं तो आप उसे स्किफ्ट कर सकते हैं नडालें बेना लशुन पयाज के भी बनाएं और अभी हम इसमें डालेंगे 1 capitalism निद गो ने ले और चानने के बाद से से nadना अच्छे से और इसके बाद हम डग देंगे डग करके हम पकाएंगे तो से तीन मिट तक गैस की फ्रेम को मीडियम रखें और दो से तीन मिट पूरे हो चुके हैं टमाटर हमारा अच्छे तरिके से पक चुका है और लगभग सबजियां भी तो अभी हम इसमें डालेंगे टमाटो कैचप तो म दर-दर अपीश ले एक छोटा चमच हम पने डाला है चिली फिक्स और अभी इम ईसमें डालेंगे एक छोटा चमच काली मिर्च का पौर्डर काली मिश को दर-दर, अपीश लेust ऋ ढालें। ईर यह है मयोनीज आज मैं पास्टे में डालन हूं मैयोनीज यह मयोनीज बहुत तीन चमश आप मलाई पास्ते में डाले और यह लिया है हमने क्यूब में है चीज एक क्यूब पुरा में चीज डाल रही हूं आप उसे ग्रेट कर ले या ऐसे ही तोड़के भी चीज को डाल सकते हैं और यह है औरिगेनो तो एक चमश हमने वन टेवल इस्पून डाला है औरि सारे मसाले को अच्छे तरीके से मिक्स कर लें वर तक हमारी ग्रेवी अच्छे तरीके से बन जाती है आप बिना चीज के भी पास्ता बना सकते हैं बहुत ही टेस्टे लगती है ग्रेवी के लिए आप मलाई का यूज करें उसे भी बहुत ही अच्छा पास्ता बनता है ग्र मिक्स कर लें और हमारा टेस्टी पास्ता बनकर की तैयार हो जाता है अस्ता मेरे जितने भी इंग्रीडेंस डाले हैं उनमें से कर आपके पास जो ना हूं उसे आप स्किप कर दें और जो आपके पास इंग्रीडेंस आप उसे ही डाल करकी पास्ती को बनाए और इसके उपर से हम थोड़ा सा और हरे प्यास को डालेंगे यह देखिए देखने में बहुत ही अच्छा लुक आता है हरा प्यास से बहुत ही अच्छा टेस्ट और देखें भी बहुत संदर लगता है तो बस हमारा रेडी है पास्ता प्लीस वीडियो को पुरा देखें और मुझे कमेंट करके बताएं आपको मेरे रेसिपी कैसी लगी रेडी है हमारा क्रीमी चीजी म्योनीस पास्ता थैंस पर वाचिंग मिलते हैं नाइस रेसिपी के साथ अब तक लिए टाटा बाबें टेक क्यर